How to fix OnePlus 7T Pro call waiting not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है वन प्लस के डिवाइस में call waiting not working problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों कॉल वेटिंग दोस्तों यहाँ पे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फीचर काम करते हैं आपकी डिवाइस में। मान लीजिए आप किसी के साथ बात कर रहे हैं तो अगर कोई दूसरे नंबर से आपको कॉल आ जाती है, उस बीच में कोई इंपॉर्टेंट कॉल हो सकते हैं, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं कि आपको कोई इंपॉर्टेंट कॉल आ रहा है, तो आप उस उस कॉल को कट करके वो भी पिक कर सकते हैं। ठीक है, तो कॉल वेटिंग आपको नोटिफाई कर दे आ, कर देते हैं अगर कोई आपको कॉल आते हैं। ठीक है, जब भी आप किसी कॉल में बिजी रहते हैं, तो इस तरीके का ये फीचर है। लेकिन ये फीचर अगर आपके मोबाइल पे सही तरीके से काम नहीं कर रहा है तो आपको क्या सॉल्यूशन करना चाहिए, कैसे सॉल्व होगा प्रॉब्लम, इस वीडियो पे मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर उसका लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सॉल्यूशन के साथ मैं आपको at the end of the video, ठीक है, लास्ट में मैं आपको कॉल वेटिंग का सेटिंग बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले चीज़ आपको क्या करना है, मोबाइल को रिस्टार्ट करना है, सेटिंग पर जाना है और स्क्रॉल डाउन करते हुए ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद जाइए दोस्तों आपके सी ऑल ऐप्स पर और यहाँ पे आपको सर्च करना है आपका फ़ोन सर्विस। ठीक है, तो थोड़ा सा नीचे में जाइए, आपको मिल जाएगा फ़ोन। उसके बाद परमिशन पे ओके, उसके बाद आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है, क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करके ओके कर देना है। डेटा क्लियर हो जाएगा आपका जब ओके करोगे। उसके बाद बैक कीजिए, बैक करने के बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए। ठीक है, यहाँ पे आपको मिलेगा system reset option, reset WiFi mobile network, और उसके बाद रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड दे दीजिए। जैसे ही मोबाइल पासवर्ड देगा आपका सारे नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट करते हुए जाइए अपने मोबाइल के डायलर पे। ठीक है, डायलर पे जाने के बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है थ्री डॉट्स में, सेटिंग पर जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कॉलिंग अकाउंट सेलेक्ट करना है, more features, caller ID and call waiting जाके आपको सिंपली इस सेटिंग को इनेबल कर देना है। अगर इनेबल दिखाई दे रहा है, काम नहीं कर रहा है, तो ऑफ करके दोबारा से इनेबल करना है। उसके बाद काम कर जाएगा, प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। बाई एनी चांस अगर प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो मोबाइल को सेफ मोड पे एक बार, ठीक है, सेफ मोड पे रिबूट करके देखिए मोबाइल को। कैसे करना है, प्रेस एंड होल्ड करना है अपने मोबाइल के पावर बटन को, स्विच ऑफ बटन मिल जाएगा, पावर ऑफ के बटन पे दो सेकेंड क्लिक करके रखना है, रिबूट टू सेफ मोड का ऑप्शन है, ओके करके आपको सेफ मोड पे मोबाइल रिबूट कर लेना है। उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा। बाय एनी चांस अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आते हैं तो दोस्तों सेटिंग पर जाइए, स्क्रॉल डाउन कीजिए, सिस्टम पर जाके मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए। ठीक है, यहाँ से सिस्टम अपडेट, तो वहाँ पे जाके मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना एंड देन आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.